हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको तीन नए ऑफ कैंपस internship के बारे में बताने वाला हूं, जिसका नोटिफिकेशन दोस्तों तीन बड़ी कंपनियां Deloitte, Cadence और Vimeo की तरफ से। अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो तो अच्छा खासा स्टाइपेंड तो आपको यहाँ पे मिलता ही है, प्लस आपके यहाँ पे पीपीओ के पूरे चांसेस हैं। अगर आप दोस्तों 19, 20, 21, 22 बैच के स्टूडेंट हो तो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल मिस मत करिएगा, जरूर अप्लाई करिएगा। किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और किन चीज़ों का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, इसके बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बटन को जरूर ऑन करिएगा ताकि इस तरह का अपडेट आपको रेगुलर मिलता रहे। तो दोस्तों लास्ट थर्टी डेज से मैं आपको रीलेबल प्रोग्राम के बारे में बता रहा हूं, जिसमें आप में से कई सारे दोस्तों ने पार्टिसिपेट भी कर लिया है और आप में से कई सारे दोस्तों के मुझे मैसेज देखने के लिए मिले कि आप उसमें इसलिए पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपका प्रिपरेशन नहीं हुआ है और ये एग्जाम काफी जल्दी होने वाला है। तो दोस्तों एक बार फिर से रीलेबल के नए प्रोग्राम्स लॉन्च हो गए हैं, जिसमें दोस्तों रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा 10 जुलाई से, लेकिन आप रजिस्ट्रेशन अभी भी कर सकते हो। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि इस बार टूर्नामेंट नहीं हो रहा है बल्कि टेस्ट हो रहा है। इसमें आप जब टेस्ट दोगे तो आपको एक स्कोर आएगा, उस स्कोर के बेसिस में बड़ी-बड़ी कंपनियां आपको यहाँ पे शॉर्टलिस्ट करके हायर करने वाली है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हो तो सबसे अच्छा फायदा आपको यह होने वाला है कि इस प्लेटफॉर्म के थ्रू 50 टॉप यूनिकॉर्न्स कंपनियां, अगर मैं कुछ कंपनियों का आपको नाम बताऊं तो क्रेड, रेजर पे, ऐसी कंपनियां जो कि 15 लाख से रुपए लेके 26 लाख रुपए तक का पैकेज आपको ऑफर करती है, ये हायर करने वाली है, थाउजेंड से ज्यादा पोजीशन की हायरिंग करने वाली है। तो काफी ज्यादा चांस आपके लिए है कि आपको यहाँ पे शॉर्टलिस्ट होने के बाद आसानी से जॉब मिल सकता है। और इस टेस्ट को देने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये होगा दोस्तों कि एक बार आप यहाँ पे अच्छा स्कोर ला लोगे तो आपको जॉब के लिए इधर उधर खोजने की जरूरत नहीं है। आपकी स्कोर के बेसिस में बड़ी बड़ी कंपनी आपको खुद से शॉर्टलिस्ट करेगी और आपको घर में बैठे बैठा एक बार स्कोर अगर आप अच्छा ला लोगे तो बड़ी बड़ी कंपनियां शॉर्टलिस्ट करके जॉब भी प्रोवाइड करेगी। यहाँ पे दोस्तों ये जो टेस्ट होने वाला है ये एक दिन का टेस्ट होने वाला है, एक ही दिन में आपका सारा चीज ये हो जाएगा। और अगर आप कोडिंग नहीं भी जानते हो तो भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों तीन अलग-अलग टेस्ट होने वाले हैं जो कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट पे, बैक एंड डेवलपमेंट पे और बिजनेस से रिलेटेड होने वाले हैं। और अगर आपकी एज 18 साल के ऊपर है, कॉलेज में पढ़ते हो, आप पास आउट हो चुके हो, तो दोनों ही केस में आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। या फिर आप किसी छोटी कंपनी में काम कर रहे हो और अगर आप किसी बड़ी स्टार्टअप कंपनियां में स्विच होना चाहते हो तो ये सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसका आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। और अगर आप दोस्तों किसी भी डिग्री पे इनरोल हो, चाहे बीकॉम कर रहे हो, बीसीए कर रहे हो, बी बीटेक कर रहे हो, एमबीए कर रहे हो, एमकॉम कर रहे हो, तो आप सब इस प्लेटफॉर्म में पार्टिसिपेट कर सकते हो, इस टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हो, अच्छा स्कोर लाके बड़ी-बड़ी कंपनियों में शॉर्टलिस्ट हो सकते हो। और अगर बात कर ली जाए कैसे आपको रजिस्टर करना है तो रीलेबल डॉट कॉम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जैसे आप उसे ओपन करेंगे आपको रजिस्टर्ड बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप तीन अलग-अलग कैटेगरी देख सकते हैं जो कि फ्रंट एंड, बैक एंड और बिजनेस से रिलेटेड है। आप जिस पे भी इंटरेस्टेड है उस पे क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे एक छोटा सा अमाउंट पे करना पड़ेगा जो कि वन ट्रिपल नाइन है, जो कि इन बड़ी-बड़ी कंपनियों में शॉर्टलिस्ट होने के लिए काफी कम अमाउंट आपसे लिया जा रहा है। अगर आप किसी कंसल्टेंसी के थ्रू जाएंगे या फिर किसी और एग्जाम के थ्रू जाएंगे तो आपको यहाँ पे और भी अमाउंट पे करना पड़ेगा। और अगर आप मेरा कोड S I S ten use कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे टेन परसेंट का मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ वन सेवन डबल नाइन ही पे करना होगा। तो इससे रिलेटेड दोस्तों सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो इसे भी जरूर चेक करिएगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों वन बाय वन इन सारे internship के बारे में, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है और क्या इसके बारे में डिमांड की गई है। तो पहले हम बात करेंगे दोस्तों जो अपॉर्चुनिटी निकली है Deloitte की तरफ से। तो अगर आप Deloitte की इस internship के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अगर आप बी बीटेक किसी भी ब्रांच से कर रहे हो, आप 19, 20, 21, 22 बैच के स्टूडेंट हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। आप एम ई एम टेक कर रहे हो, आप एम सी ए कर रहे हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बी सी ए कर रहे हो तो अप्लाई तो आप कर सकते हो, लेकिन ज्यादातर ये चांसेस है कि ऐसा बी सी ए स्टूडेंट आप यहाँ पे शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाओगे। अब अगर बात कर लीजिए यार कि यहाँ पे क्या रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी मांगी गई है और क्या यहाँ पे आपको टाइटल देखने के लिए मिल रहा है, तो यहाँ पे जो टाइटल है दोस्तों वह है कस्टमर एंड मार्केटिंग intern का। बात कर लीजिए यार यहाँ पे क्या क्या आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी प्ले करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों बेसिकली आपको जो भी सॉफ्टवेयर्स आते हैं बेसिक एम एस, माइक्रोसॉफ्ट के, Microsoft Office, Excel, PowerPoint, उस पर काम करने आना चाहिए। मतलब बेसिक कंप्यूटर का स्किल होना चाहिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल, क्योंकि आपको यहाँ पे कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करना है तो आपका कम्युनिकेशन यहाँ पे सबसे ज्यादा वेटेज रखने वाला है। इसके अलावा आपका जो एप्टीट्यूड स्किल है, जो वर्बल स्किल है, ये काफी अच्छा होना चाहिए। इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो लास्ट डेट यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो यहाँ पे लिमिटेड नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन, जैसे limited number of registration exit हो जाएंगे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद जरूर उसमें अप्लाई कर दीजिएगा। अब हम बात करते हैं जो दूसरी अपॉर्चुनिटी आई है उसके बारे में, जिसका नोटिफिकेशन आया दोस्तों केडेंस की तरफ से। और अगर बात कर ली जाए इसमें कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप 19, 20, 21 बैच के स्टूडेंट हो तो केडेंस के इस internship के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप 22 बैच के हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। लेकिन ये फुल टाइम अपॉर्चुनिटी है, मतलब अगर आप कॉलेज कर रहे हो तो आप इसे कम, इस पर्टिकुलर internship के लिए एलिजिबल नहीं हो पाओगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इसके लिए आपको ऑफ कैंपस जाके पूरे 11 महीने वहां पे देना होगा। तो अगर आप 21 बैच के हो, 19 20 बैच के हो, तो आपके लिए सूटेबल internship है, जिसमें आपको काफी अच्छा स्टाइपेंड भी यहाँ पे मिलेगा। लगभग आपको यहाँ पे 30 के, के आसपास का आपको यहाँ पे स्टाइपेंड मिल जाता है और इस कंपनी में आसानी से आपको पीपीओ भी मिल जाता है। बात कर लें कौन से एजुकेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो अगर आपने बी बीटेक किया है, एम ई एम टेक किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। बैंगलोर लोकेशन के लिए हायरिंग हो रही है। और रिस्पॉन्सिबिलिटी की अगर बात कर ली जाए कि इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होने वाली है, तो यहाँ पे दोस्तों केडेंस टीम के साथ आपको यहाँ पे काम करना होगा।
टेक्निकल आपको यहाँ पे काम होगा। टेक्निकल में आपको सॉफ्टवेयर से रिलेटेड काम भी दिया जा सकता है, टेक सपोर्ट से रिलेटेड भी काम दिया जा सकता है। तो अलग-अलग फील्ड में आपको डाला जाएगा। यहाँ पे जो इन्होंने रिक्वायरमेंट मांगी है कि आप अगर इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड के हो या फिर आप कंप्यूटर साइंस के हो। आपका जो एनालॉग स्किल, डिजिटल स्किल है ये अच्छा होना चाहिए, आपका जो एल्गोरिथम स्किल है वो अच्छा होना चाहिए। तो ये बेसिक डिमांड यहाँ पे इन्होंने मांगी है। तो अब हम बात करते हैं जो थर्ड अपॉर्चुनिटी आई है Vimeo की तरफ से उसके बारे में। तो काफी अच्छी कंपनी है दोस्तों और यहाँ पे भी आपको काफी अच्छा स्टाइपेंड देखने के लिए मिल जाता है। लगभग आपको यहाँ पे 25 के के आसपास का स्टाइपेंड मिलेगा अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाओगे तो। और यहाँ पे जो internship करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगी गई है वो है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 2020 बैच के स्टूडेंट। अगर आप 20 बैच के नहीं हो तो ये internship आपके लिए नहीं है, और अगर आप बी बी टेक एम टेक की हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपको उप्स लैंग्वेज का, उप्स का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का। इसके अलावा डेटाबेस का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, बेसिक आपको वेब डिजाइनिंग का नॉलेज होना चाहिए, मतलब H T M L, C S S, JavaScript के बारे में आपको पता होना चाहिए, एल्गोरिथम का नॉलेज आपका अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पे बात कर ली इस internship में आपको क्या करना होगा। तो ये internship दोस्तों बेसिकली फ्रंट एंड डेवलपमेंट पे होने वाला है, जिसमें आपको H T M L, C S S, JavaScript के फ्रेमवर्क पे काम करना होगा। साथ में आपको यहाँ पे ट्रेनिंग भी मिलने वाली है। और ये internship दोस्तों आप अगर अप्लाई करना चाहते हो तो आप इसमें जल्द से जल्द अप्लाई कर देना, क्योंकि इसमें लिमिटेड नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन है। जैसी limited number of registration exceed हो जाएगी, ये जो फॉर्म है आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। Thank you दोस्तों।